आपके अपने YouTube channel live study Allahabad में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं खेल कूद और उसका जो पहला टॉपिक होने वाला है वो है ओलंपिक खेल। और आज की इस एकमात्र वीडियो में दोस्तों ओलंपिक खेल से संबंधित जितने भी प्रश्न एग्जामिनेशन हॉल में बनेंगे या बनते हैं उन सभी प्रश्नों को हम देखेंगे, साथ ही साथ कॉन्सेप्ट भी देखेंगे। तो इस वीडियो को अगर जो दोस्तों आप लोग अच्छे से देख लेते हो तो मुझे नहीं लगता है कि इन फ्यूचर में जब आप लोग एग्ज़ाम देने जाओगे तो वहाँ पे अगर जो प्रश्न ओलंपिक खेल से संबंधित आता है तो आप एक भी प्रश्न मिस कर पाओगे। ठीक है दोस्तों, चलिए हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक के पहले। उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल पाए। चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं ओलंपिक खेल के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि ओलंपिक खेल का प्रारंभ कहाँ से माना जाता है। ठीक है, ओलंपिक खेल का प्रारंभ कहाँ से माना जाता है दोस्तों? तो आप सबको पता होगा कि ओलंपिक खेल का जो प्रारंभ है वो अट्ठारह सौ बानवे से माना जाता है। और ये स्टार्ट कहाँ पे हुआ था? ये स्टार्ट हुआ था ग्रीस एथेंस में। ठीक है, और एक प्रश्न और बनता है कि इसमें कितने एथलीट ने भाग लिया था उस टाइम? तो 200 एथलीटों ने भाग लिया था। तो देखिए दोस्तों, हमने आपको क्या बताया कि जो ओलंपिक खेल ओलंपिक खेल का आरंभ माना जाता है वो कब माना जाता है? अट्ठारह सौ बानवे ईस्वी में इसका आरंभ माना जाता है। और ये पहली बार कहाँ खेला गया? ये खेला गया था आपके ग्रीस में। ग्रीस के कहाँ? एथेंस में खेला गया। और पहली बार में 200 एथलीटों ने यानी 200 धा-, धावकों ने क्या किया था, इसमें भाग लिया था। चलिए एक एक चीज़ हम करेंगे दोस्तों। तो अगर जो हम बात करें प्रारंभ, प्रारंभ तो प्रारंभ कहाँ पे हुआ था? प्रारंभ कब हुआ था दोस्तों? 1892 ईस्वी कहाँ पे? ग्रीस में हुआ था। ग्रीस में कहाँ हुआ था? एथेंस में हुआ था। ठीक है, बात करें कि कितने एथलीटों ने भाग लिया था तो 200 एथलीट, 200 एथलीट जो थे इसमें क्या किए थे, यानी 200 धावक जो थे उसने, उन्होंने क्या किया था, इसमें भाग लिया था। देखिए दोस्तों, इसका नाम ओलंपिक कैसे पड़ा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि इसका नाम ओलंपिक कैसे पड़ा, ओलंपिक खेल का नाम ओलंपिक कैसे पड़ा। तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो प्रारंभ हुआ था ये कहाँ पे हुआ था। ये हुआ था ग्रीस में तो हुआ ही हुआ था, लेकिन अगर जो हम बात करें किस पर्वत के आसपास इसका आरंभ हुआ था तो वो, वो पर्वत था ओलंपिया। ठीक है, कौन सा पर्वत था दोस्तों? ओलंपिया पर्वत था। ओलंपिया पर्वत पे शुरू होने के वजह से ही इसको क्या कहा, कि क्या नाम दिया गया? ओलंपिक खेल। ठीक है, तो अगर जो हम बात करें कि प-, किस पर्वत पे आरंभ हुआ ये पर्वत, हम लोग आरंभ की ही बात कर रहे हैं, तो किस पर्वत पे आरंभ हुआ है, वो हुआ ओलंपिया। कौन सा पर्वत था दोस्तों? ओलंपिया। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखिएगा कि इसी ओलंपिक गेम का नाम Olympic क्यों पड़ा, क्योंकि ये पहली बार खेला गया था कहाँ पे? ओलंपिया पर्वत पे खेला गया था, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा? Olympic पड़ा। अब हम लोग आगे बात करेंगे दोस्तों कि देखिए 2008 में चीन में खेला गया। अब देखिए, अब हम ये तो ठीक है, ये हम लोग प्राचीन काल की बात कर रहे हैं, लेकिन जो वास्तविक एक जैसे कहा जाता है ना कि आधुनिक रूप से, आधुनिक रूप से, आधुनिक रूप से Olympic का शुभारंभ कब से माना जाता है, तो वो माना जाता है दोस्तों 2008 से। तो यहाँ पे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा कि 2008 का, 2008 का Olympic गेम, गेम 2008 में स्टार्ट हुआ था आधुनिक रूप से। 2008 याद रखिएगा, 2008 ईस्वी में ये कहाँ पे शुरू हुआ था? ये हुआ था दोस्तों चीन में खेला गया था। और चीन के कहाँ पे खेला गया था? ये 2008 में कहाँ खेला गया था? चीन में। और चीन के कहाँ पे खेला गया था? बीजिंग में, बीजिंग में, बीजिंग, बीजिंग में। अब देखिए दोस्तों, याद रखिएगा कि अगर जो ये पूछ दे, इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है यहाँ से कि 2008 में जो Olympic हुए थे उसमें 2008 में जो Olympic हुए थे वो किस देश में आयोजित किए गए थे, तो 2008 में जो Olympic होता है दोस्तों वो कहाँ पे? चीन के बीजिंग में आयोजित किया जाता है। चलिए अब हम थोड़ा सा भारत के बारे में बात करेंगे कि भारत ने, भारत ने Olympic में पहली बार कब पार्टिसिपेट किया। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है कि भारत में, देखिए दोस्तों, भारत में, भारत ने Olympic में कब पार्टिसिपेट किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है। तो कब किया था दोस्तों? 1900 में। इंडिया ने कब पहली बार भाग लिया था? इंडिया, इंडिया ने पहली बार फर्स्ट टाइम, ठीक है, फर्स्ट टाइम इंडिया ने फर्स्ट टाइम कब भाग लिया था दोस्तों? वो लिया था 1900 में। 1900 के ओलंपिक खेल में इंडिया ने पहली बार भाग लिया था। और ये कहाँ पे हुआ था ये भी आप लोग याद रखिएगा, पेरिस में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? पेरिस। और ये कहाँ पे है दोस्तों? ये है फ्रांस, ठीक है, याद रखिएगा पेरिस फ्रांस में जो Olympic हुआ था वहीं पे पहली बार इंडिया ने ओलंपिक खेल में क्या किया था? भाग लिया था। इतना आप लोग याद रखिएगा। फिर हम आगे मूव करेंगे दोस्तों कि उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अट्ठाईस में इंडिया ने पहली बार हॉकी में गोल्ड मेडल जीता। देखिए अब क्या होता है, 1900 में तो हम पहली बार देखिए दोस्तों भाग लेते हैं, लेकिन 1928, ठीक है, 1928 पहली बार, पहली बार इंडिया गोल्ड मेडल जीता। क्या जीता? पहली बार 1928 में क्या हुआ? 1928 में इंडिया गोल्ड मेडल, ये हम इंडिया की बात कर रहे हैं, तो इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता कब? पहली बार। नोट्स बनाते चलिएगा दोस्तों, क्योंकि नोट्स नहीं बनाएंगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकता है कि क्रिएट हो जाए इन फ्यूचर में। तो देखिए अभी तक हमने क्या पढ़ा है दोस्तों, अभी तक हमने पढ़ा कि जो ओलंपिक खेल का प्रारंभ होता है वो कब से होता है या कब से माना जाता है। माना जाता है अट्ठारह सौ बानवे ईस्वी में, और ये कहाँ है? ये ग्रीस में हुआ था, और ग्रीस के कहाँ? एथेंस में हुआ था। और इसमें कितने एथलीट ने भाग लिया था? 200 एथलीटों ने इसमें भाग लिया था। फिर से हमने देखा कि प्रश्न अगर जो पूछ दे कि ओलंपिक खेल का नाम आखिरकार ओलंपिक ही क्यों ना क्यों पड़ा, क्यों नहीं कोई और इसका नाम पड़ गया, तो क्यों पड़ा दोस्तों? क्योंकि ये जो खेला गया था वो किस पर्वत पे खेला गया था? ओलंप ओलंपिया पर्वत पे खेला गया था। फिर अगर जो हम बात करें कि आधुनिक Olympic ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब से मानी जाती है, तो वो मानी जाती है 2008 ईस्वी के चीन, 2008 ईस्वी जो कहाँ हुआ था, वो हुआ था चीन में, और चीन में कहाँ हुआ था? बीजिंग में हुआ था। फिर हम बात करेंगे कि इंडिया ने पहली बार ओलंपिक खेल में कब भाग लिया, तो इंडिया ने पहली बार ओलंपिक खेल में भाग लिया दोस्तों 1900 में, और 1900 ईस्वी में भाग लिया। तो 1900 ईस्वी में जो ओलंपिक खेल हुआ था वो कहाँ पे हुआ था, तो वो हुआ था फ्रांस में, और ये कहाँ पे है? पेरिस। ठीक है, फिर हम लोग बात करते हैं दोस्तों कि इंडिया ने गोल्ड मेडल पहली बार कब जीता था। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ये वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि इंडिया ने पहली बार गोल्ड मेडल ओलंपिक में कब जीता था, तो वो जीता था दोस्तों 1928 में जीता था। ठीक है, चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसके झंडे के बारे में बात करेंगे, झंडा। ठीक है, झंडा, झंडे के बारे में बात करेंगे दोस्तों। तो देखिए आप एक प्रश्न पूछता है कि ओलंपिक में कितने रिंग होते हैं, तो ओलंपिक में कितने रिंग होते हैं ये प्रश्न अक्सर पूछता है एग्जामिनेशन में। तो वन टू थ्री, ठीक है, फोर और फाइव। कितने रिंग होते हैं दोस्तों? ये पांच रिंग होते हैं। कितने रिंग होते हैं? पांच। अच्छा दोस्तों, मैं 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 थोड़ा सा इरेज कर देता हूँ, इरेज करके दूसरे आ, आ, अच्छे से इसको मैं बनाता हूँ। ठीक है, तो आप लोग को इतना समझ में आ रहा हो, आ गया होगा। और चलिए हम लोग इसको इरेज करते हैं, नोट डाउन कर लीजिए अगर जो अभी तक आपने नोट डाउन नहीं किया है तो। ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे कि ओलंपिक में जो झंडा होता है उसमें उसकी क्या खासियत होती है या उसका उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा देखेंगे। ठीक है, Olympic ओलंपिक का जो झंडा होता है दोस्तों उसके बारे में हम लोग देखने वाले हैं। तो देखिए इसमें कितने रिंग होते हैं, पहला प्रश्न पूछता है कितने रिंग होते हैं, वन टू three, one two, मतलब कितने रिंग होते हैं दोस्तों? देखिए इसमें पांच रिंग होते हैं, ठीक है। कितने रिंग होते हैं? आप प्रश्न आपसे पूछ दे कि Olympic में कितने रिंग, रिंगों की संख्या कितनी होती है, तो वो होती है पाँच। और ये देखिए दोस्तों पांच रिंग होते हैं जो किसको रिप्रेजेंट करते हैं। ये जो रिंग होते हैं दोस्तों, ये एक दो तीन चार पाँच, ये जो पांच रिंग होते हैं ये किसको रिप्रेजेंट करते हैं? ये पांच कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। किसको रिप्रेजेंट करते हैं? ये पांच कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। और इन पांचों कॉन्टिनेंट ये क्या करते हैं? पांच महाद्वीप को क्या करते हैं? पांच महाद्वीप को, पांच महाद्वीप, पांच महाद्वीप को क्या करते हैं दोस्तों? ये पांच महाद्वीप को क्या करते हैं? ये रिप्रेजेंट करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। पांच महाद्वीप को क्या करते हैं? रिप्रेजेंट करते हैं। और ये पांच महाद्वीप कौन-कौन से हैं आपको बहुत अच्छे से याद होना चाहिए, चाहिए दोस्तों, क्योंकि अक्सर एग्जामिनेशन हॉल में पूछता है ये प्रश्न। पहला जो है दोस्तों वो है अफ्रीका। पहला जो रिंग है उसको कौन वो रिप्रेजेंट करता है, मतलब किससे संबंधित है? अफ्रीका से। दूसरे की बात करें दोस्तों तो अमेरिका। पहला अफ्रीका हो गया, दूसरा अमेरिका हो गया। तीसरे की अगर जो हम बात करते हैं दोस्तों तो वो हो गया एशिया, एशिया। चौथे की दोस्तों अगर जो हम बात करते हैं तो वो कौन हो जाएगा? वो हो जाएगा यूरोप। और पांचवे की बात करेंगे दोस्तों तो ऑस्ट्रेलिया। अब देखिए दोस्तों इतना तो आप लोग समझ चुके होंगे, ठीक है, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ प्रश्न पर बनता है कि ऐसा कौन सा महाद्वीप है जो, जो Olympic के रिंग वलयों से संबंधित नहीं है, ठीक है। ऐसा कौन सा महाद्वीप है जो Olympic के रिंग वलयों से संबंधित नहीं है? तो वो है अंटार्कटिका। अंटार्कटिका, अंटार्कटिका, अंटार्कटिका जो है महाद्वीप वो किससे, ये रिंग से संबंधित नहीं है। ये क्या है? रिंगों से संबंधित नहीं है। यानी जो ये रिंग बनाए गए हैं, पांच बनाए गए हैं रिंग, उस वो क्रमशः Africa, America, Africa, America, Asia, Europe और ऑस्ट्रेलिया से संबंधित है, न कि आर्कटिका कॉन्टिनेंट से ये क्या है, संबंधित है। अब देखिए हम बात करेंगे दोस्तों, आगे मूव करेंगे।
झंडा के बारे में दो, दो, दोस्तों हम लोगों ने देख लिया कि जो Olympic का झंडा होता है उसमें क्या, उसमें पांच रिंग होते हैं और पांच रिंग विभिन्न विभिन्न कॉन्टिनेंट को क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे यूरोप हो गया, एशिया हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ठीक है, अफ्रीका हो गया, और क्या हो गया एक, ठीक है। और किसको नहीं करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जो पांच रिंग होते हैं उसमें ये जो पांच रिंग होते हैं वो कौन सा कॉन्टिनेंट है जिसे रिप्रेजेंट नहीं करता है, तो वो कौन होगा दोस्तों, आर्कटिका, ठीक है। चलिए आगे हम बात करेंगे दोस्तों कि ये वर्ष में चार बार होते हैं, ठीक है, सॉरी ये कितने वर्ष के अंतराल पे होते हैं, चार बार नहीं होते, चार वर्ष में एक बार होते हैं। ये कितने, चार वर्ष में एक बार। ओलंपिक खेल जो होते हैं वो चार वर्ष में एक बार, ठीक है, चार चार वर्ष कहें या चार वर्ष के अंतराल पे कहें, ठीक है, इतना आप लोग याद रखिएगा। फिर हम बात करेंगे कि एक जो एक जो आ, होता है Olympic, एक तो विंटर में होता है और एक समर में होता है। विंटर विंटर यानी ठंड में होता है, और दूसरा जो होता है दोस्तों वो कब होता है, वो समर में होता है। याद रखिएगा कि ओलंपिक खेल जो है ये चार वर्ष के अंतराल पे होते हैं, और एक जो होता है विंटर में होता है, दूसरा समर में होता है। और ये भी कितने कितने सालों के अंतराल पे होते हैं, चार साल के अंतराल पे ये भी होगा, चार साल के अंतराल पे ये भी होगा, ठीक है। चलिए आगे हम मूव करेंगे दोस्तों। इतना आप लोग समझ गए होंगे कि जो ओलंपिक खेल होता है वो चार वर्ष के अंतराल पे होता है, एक विंटर में होता है, एक समर में होता है। तो ये दोनों जो होते हैं वो चार चार वर्ष के अंतराल पे ही होते हैं, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों कि ये हम लोग Olympic का तो देख रहे हैं कि ये चार वर्ष के अंतराल पे होते हैं, विंटर और समर। अब देखिए दोस्तों, अगर जो हम बात करें विंटर के बारे में, ठीक है, तो विंटर में भी दो प्रकार के आप लोग देख सकते हैं। विंटर में भी एक जो आयोजित किए जाते हैं वो होते हैं Olympic, ठीक है। विंटर में भी एक जो आयोजित किए जाते हैं उनको क्या कहा जाता है, Olympic. और जो दूसरा होता है वो होता है पैरा Olympic, पैरा Olympic, ठीक है। तो देखिए क्या होता है, एक तो Olympic होता है, दूसरा होता है पैरा Olympic, आप लोग याद रखिएगा। फिर उसी प्रकार से अगर जो हम बात करें समर की, ठीक है, अगर जो हम बात करें समर की दोस्तों, तो समर में भी क्या होता है, एक होता है Olympic, समर में भी क्या होता है, एक होता है Olympic, और दूसरा जो क्या होता है, दूसरा होता है पैरा Olympic, पैरा Olympic, याद रखिएगा इस इस बात को, ठीक है। तो हमने अभी तक क्या देखा दोस्तों कि जो ओलंपिक खेल होता है वो कब कब होता है, एक विंटर में होता है और एक समर में होता है, ठीक है। और इनके बीच अंतराल क्या होता है, चार चार वर्ष का अंतराल होता है। साथ ही हमने देखा कि विंटर सेशन में जो ओलंपिक खेला जाता है उसमें एक खेला जाता है जो जिसे बोला जाता है ओलंपिक, और जो दूसरा होता है दोस्तों उसको बोला जाता है पैरा ओलंपिक। इसी प्रकार से हमने देखा कि जो समर सेशन में खेला जाता है चार वर्ष के अंतराल के बाद, उसमें भी क्या होता है, एक होता है ओलंपिक और जो दूसरा होता है वो वो क्या होता है, वो होता है पैरा ओलंपिक, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे मूव करेंगे और अब हम लोग ओलंपिक खेल के बारे में बात करेंगे। 2017 का जो ओलंपिक खेल हुआ था, प्रश्न पूछ सकता है 2017 के ओलंपिक खेल से। तो 2017 का ओलंपिक हम लोग देखने वाले हैं। 2017, ठीक है, ईस्वी का क्या, ओलंपिक, ओलंपिक खेल। अब 2000 सॉरी 2016 की बात करने वाले हैं दोस्तों। 2016 2016 में क्या क्या हुए थे, किस देश ने ज़्यादा सर्वाधिक गोल्ड मेडल जीता था, कौन से धावक कहाँ से आए थे, भारत में उसकी सहभागिता क्या थी, इन सारी चीज़ों को हम एक एक करके देखने वाले थे। तो सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों कि स्थान 2016 का जो ओलंपिक खेल हुआ था वो कहाँ पे हुआ था। तो स्थान की बात करेंगे दोस्तों तो वो हुआ था ब्राज़ील में। कहाँ पे हुआ था? ब्राज़ील। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि 2016 का ओलंपिक खेल कहाँ पे हुआ था, ब्राज़ील में हुआ था। और ब्राज़ील के कहाँ पे ये हुआ था, रियो जिन डेनेरियो में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था रियो, रियो, इसको ऐसे लिख लीजिएगा जी, रियो जिन डेनेरियो, याद रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रियो जी डेनेरियो ये हुआ था कहाँ पे? ये हुआ था आपका ब्राज़ील में हुआ था। कब हुआ था? 2016। अब बात करें दोस्तों, ठीक है, आप लोग इतना ध्यान में रखिए। और ये कब से कब शुरू हुआ था? 5 अगस्त से लेके ये हुआ था 21 अगस्त तक, 5 अगस्त टू 21 अगस्त तक। ये कब आयोजित किया गया था दोस्तों? ये आयोजित किया गया था 2016 में 5 अगस्त से लेके 21 अगस्त तक। और कहाँ पे? ब्राज़ील में। ब्राज़ील में इसका आयोजन हुआ था 5 अगस्त से लेके 21 अगस्त तक। 2016 के ओलंपिक की हम बात कर रहे थे, ठीक है। इसमें किसको देखिए ये आ, पूछ देगा कि टोटल कितने कंट्री ने खेला, ठीक है, टोटल टोटल कितने देशों ने इसको खेला। तो टोटल देशों ने खेला दोस्तों कितने, दो सौ सात, दो सौ सात देशों ने इसे भाग लिया। अगर जो हम बात करें कि किस देश को बैन कर दिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो कुवैत को क्या किया गया, इसमें बैन कर दिया गया। कुवैत को क्या इसमें खेलने की स्वीकृति नहीं दी गई, ठीक है। अगर जो बात करें स्टेडियम, स्टेडियम कि ये किस स्टेडियम में खेला गया, तो स्टेडियम हो जाएगा दोस्तों मैरिकाना, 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 मैरिकाना स्टेडियम में क्या किया गया, इसे खेला गया। फिर आगे हम बात करेंगे दोस्तों कि सर्वाधिक मेडल किस देश ने जीता। सर्वाधिक मेडल जो जीता वो किस देश ने जीता, सर्वाधिक, सर्वाधिक मेडल जो जीता वो किस देश ने जीता, तो सर्वाधिक मेडल जो जीता था यूएसए ने जीता था, ठीक है। सर्वाधिक मेडल किसने जीता था, यूएसए ने सर्वाधिक मेडल जीता था। सेकेंड देखिए थर्ड पे जो था दोस्तों वो कौन था, याद रखिएगा चाइना पूछ देता है। थर्ड नंबर पे देखिए यूएसए फर्स्ट पे था, फर्स्ट पे था ये यूएसए। सेकेंड पे कौन था दोस्तों, सेकेंड पे जो आपका था वो ब्रिटेन था। सेकेंड पे आपका कौन था दोस्तों, सेकेंड पे ब्रिटेन था। सेकेंड पे कौन था, ब्रिटेन था। और थर्ड पे कौन था दोस्तों, थर्ड पे चीन था। याद रखिएगा कि फर्स्ट सेकेंड थर्ड याद रखिएगा। अब देखिए एक बार हम लोग रिवीजन करते हैं कि 2016 ईस्वी का जो ओलंपिक खेल हुआ वो कहाँ पे हुआ, ब्राज़ील में हुआ। और इसे कब से कब तक खेला गया, 5 अगस्त से लेके 21 अगस्त तक खेला गया। टोटल देशों ने भाग लिया, कितने देशों ने भाग लिया, 207 देशों ने भाग लिया। किस देश को बैन कर दिया गया, कुवैत को वन बैन कर दिया गया। और ये किस स्टेडियम में खेला गया, तो स्टेडियम की बात करें दोस्तों तो मैरिकाना स्टेडियम में इसे खेला गया। साथ ही साथ में सर्वाधिक मेडल की बात करें तो यूएसए ने सर्वाधिक मेडल इसमें जीता था। और सर्व उसके बाद सेकेंड नंबर पे किसका स्थान रहा, ब्रिटेन का स्थान रहा। और थर्ड नंबर पे इस, इसका स्थान किसका स्थान रहा दोस्तों, वो रहा चीन का। चलिए अब हम लोग अब थोड़ा सा भारत के बारे में देखेंगे, ठीक है, क्योंकि भारत भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इंडिया, इंडिया में क्या स्थिति रही, इंडिया में, इंडिया की क्या स्थिति रही इस ओलंपिक में जो 2016 का ओलंपिक हुआ, वो इंडिया जो है दोस्तों वो केवल दो मेडल लिया। कितने, केवल दो मेडल लिया और ये सिक्सटी सेवेंथ नंबर पे रहा, ठीक है। ये ओवरऑल अगर जो बात किया जाए 207 कंट्रियों में से कितने कंट्री पे रहा, सिक्सटी सेवेंथ नंबर पे ये रहा। और इसको दो मेडल मिला और दो मेडल में क्या क्या मिला दोस्तों, दो मेडल में एक सिल्वर मिला और एक ब्रॉन्ज मिला। एक जो मिला सिल्वर एक मिला सिल्वर और एक कौन और कौन सा मिल गया दोस्तों? एक सिल्वर मिल गया और एक मिल गया ब्रोंज। एक सिल्वर मिलता है और एक क्या मिलता है? ब्रोंज मिलता है। सॉरी दोस्तों, चलिए अब हम आगे बात करेंगे कि सिल्वर, सिल्वर में किसे मिला था? सिल्वर में मिला था पीवी सिंधु को, जो किससे संबंधित है? सिल्वर पीवी सिंधु, ये किससे संबंधित है? बैडमिंटन। और ब्रॉन्ज किसको मिला था? ब्रॉन्ज में मिला था साक्षी मलिक, इसको देख लीजिएगा, साक्षी मलिक, साक्षी मलिक। और साक्षी मलिक किस खेल से संबंधित है? ये है रेसलिंग से, रेसलिंग याद रखिएगा, रेसलिंग से साक्षी मलिक संबंधित है। तो अभी तक हमने क्या क्या देख लिया दोस्तों? देखिए दो हज़ार, दो हज़ार सोलह का हम लोग ओलंपिक खेल देख रहे हैं। 2016 का जो ओलंपिक खेल है वो आयोजित कहाँ पे किया गया था? ब्राज़ील में किया गया था और 5 अगस्त से लेकर 21 अगस्त तक इसका आयोजन किया गया। टोटल देशों की बात करें कि कितने देशों ने इसमें भाग लिया था, तो 207 देशों ने भाग लिया था। किस देश को बैन किया गया था? तो कुवैत को बैन कर दिया गया था। स्टेडियम, किस स्टेडियम में खेला गया? तो मैरिकाना स्टेडियम में इसे खेला गया। सर्वाधिक मेडल किस देश ने जिए जीते? वो जीते थे यूएसए ने सर्वाधिक मेडल जीते थे। सेकंड पे ब्रिटेन रहा था और थर्ड पे कौन रहा था दोस्तों? थर्ड पे चीन रहा था। अब हम लोग बात करेंगे दोस्तों इंडिया में, इंडिया, इंडिया की बात करेंगे तो इंडिया ने दो मेडल जीते थे। 2017 का जो ओलंपिक खेल, 16 का जो ओलंपिक खेल हुआ था उसमें इंडिया में, इंडिया के दो लोगों ने क्या किया था, मेडल जीता था। एक जो मेडल था वो सिल्वर था, दूसरा जो था वो ब्रॉन्ज था। ठीक है, सिल्वर किसने जीता था? पीवी सिंधु ने जीता था, जो किस खेल से संबंधित थी? बैडमिंटन से संबंधित थी। और जो सेकंड था वो ब्रॉन्ज था, जिसको किसने जीता था? साक्षी मलिक ने जीता था। और ये किससे संबंधित थी? रेसलिंग से संबंधित थी। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों प्लीज़ एक, एक चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिले। दोस्तों मैं इतना मेहनत करता हूं, अगर जो आप लोग एक कमेंट भी कर देते हो तो मुझे काफ़ी खुशी मिलेगी उससे, और मैं काफ़ी मोटिवेट होऊंगा आप, आप वीडियो बनाने के लिए और आपको पढ़ाने के लिए। तो प्लीज़ एक कमेंट कर दीजिए, एक लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ। अब देखिए दोस्तों, हम लोग बात करेंगे समर, अभी, अभी तक हम लोग किसकी बात कर रहे थे? 2016 का जो क्या था, ओलंपिक था। तो जैसा कि आपको पता है कि ओलंपिक जो होता है वो किसमें किसमें होता है? ओलंपिक जो होता है वो समर में भी होता है और विंटर में भी होता है। तो देखिए अब हम लोग बात यहाँ से करने वाले हैं समर पैरा ओलंपिक के बारे में। किसकी बात करेंगे दोस्तों? समर पैरा ओलंपिक के बारे में हम लोग बात करेंगे। ओलंपिक खेल, ठीक है। अब बात करेंगे किसके बारे में? समर Summer para Olympic, summer para Olymp Olympic, ठीक है दोस्तों, समर पैरा Olympic games के बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है, देखिए समर पैरा Olympic games के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो 2016 में ये कहाँ पे हुआ था, याद रखिएगा, ये 2016 में अभी जो हम लोग पढ़े थे ब्राज़ील में हुआ था, ब्राज़ील में हुआ था। साथ ही साथ हम लोगों ने को ये देखना है कि इंडिया को इस इंडिया को चार मेडल मिला था इसमें। जितना बता रहा हूँ दोस्तों याद रखिएगा, इंडिया को कितना मेडल मिला था, चार मेडल मिला था इसमें। प्रश्न अभी मैं बताऊंगा कैसे पूछता है। दिव्यांगों द्वारा यह खेला जाता है, ये किसके द्वारा खेला जाता है दोस्तों, इसकी खासियत क्या होती है, दिव्यांग द्वारा खेला जाता। इसे किसके द्वारा खेला जाता है, इसको केवल और केवल दिव्यांगों के द्वारा ही खेला जाता है, ना कि इसको ये किसके द्वारा खेला जाता है, ये दिव्यांगों के द्वारा खेला जाता है, ये परफेक्ट लोगों के साथ नहीं खेला के, के बीचों में नहीं खेला जाता है। फिर हम बात करेंगे फर्स्ट पोजीशन पे चीन था, और फर्स्ट पोजीशन की बात करें, फर्स्ट पोजीशन की बात करें दोस्तों तो फर्स्ट पोजीशन पे चीन था और इसने क्या किया था, कितना मेडल जीता था, 107 मेडल इसने क्या किया था, जीता था। तो चलिए दोस्तों देख लीजिए, हम लोग समर पैरा Olympic Games पढ़ रहे थे जो 2016 में हुआ था। तो समर पैरा Olympic गेम हुआ था 2016, कहाँ पे, ब्राज़ील में हुआ था। इंडिया ने इसमें चार मेडल जीते थे। साथ ही साथ ये गेम, ये गेम जो खेला जाता है समर पैरा Olympic, वो किसके बीच खेला जाता है, तो वो केवल और केवल दिव्यांगों के बीच खेला जाता है, न कि परफेक्ट लोगों के बीच खेला जाता है। तो क्या हुआ कि ये दिव्यांगों के द्वारा खेला जाता है और इस पे के फर्स्ट पोजीशन पे कौन रहा, 107 मेडल के साथ चीन फर्स्ट पोजीशन पे रहा। चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों, अब हम बात करेंगे विंटर Olympic गेम। अब हम बात करेंगे दोस्तों winter, winter, winter Olympic game, ठीक है, विंटर Olympic गेम की बात कर रहे हैं दोस्तों, विंटर के Olympic गेम की बात कर रहे हैं। 2008 में ये कहाँ पे, सॉरी 2018 में साउथ कोरिया में ये हुआ था। कहाँ पे, दो हज़ार, दो हज़ार अठारह में साउथ कोरिया, साउथ कोरिया। प्रश्न आपसे पूछते दोस्तों कि ये बताइए कि जो विंटर पैरा ओलंपिक गेम है वो 2018 में कहाँ पे हुए थे? तो वो हुए थे साउथ कोरिया में हुए थे, जिसमें फर्स्ट पोजीशन कौन रहा? फर्स्ट कौन रहा? फर्स्ट रहा दोस्तों इसमें नॉर्वे। कितने मेडल के साथ? नाइन्टी थर्टी नाइन के साथ नॉर्वे। और ये कितना मेडल पाया था दोस्तों? 39 मेडल ये पाया था। साथ ही साथ हम बात करेंगे सेकेंड पोजीशन, सेकेंड की अगर जो हम बात करें दोस्तों तो सेकेंड जो होगा उसमें जर्मनी 31 मेडल के साथ था। जर्मनी जो था वो 31 मेडल के साथ था। और अब हम बात करेंगे दोस्तों इंडिया के बारे में। इंडिया, इंडिया का कौन सा स्थान रहा याद रखिएगा। इंडिया का जो स्थान था दोस्तों वो कौन था? इसमें इंडिया का कोई स्थान नहीं रहा, लेकिन अगर जो हम बात करें इंडिया के बारे में तो इंडिया से मात्र दो प्लेयर गए थे। इंडिया से कितने? दो प्लेयर गए थे, ठीक है। इंडिया से दो प्लेयर गए थे और इन दो प्लेयरों का नाम क्या रहा दोस्तों? इनका नाम था शिवा केशवन, शिवा केशवन, शिवा केशवन। और जो दूसरे थे वो थे जगदीश सिंह, जगदीश सिंह, शिवा केशवन और कौन थे दूसरे? जगदीश सिंह। और नो मेडल, इन्होंने क्या किया दोस्तों? कोई मेडल इन्होंने प्राप्त नहीं कर पाए। ये कोई मेडल क्या किए? प्राप्त नहीं कर पाए। तो देखिए हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, विंटर Olympic Games के बारे में पढ़ रहे हैं। जो विंटर गेम्स Olympic कब आयोजित किया गया था? 2018 में नियरली अभी आयोजित किया गया था। कहाँ पे किया गया था? साउथ कोरिया में किया गया था। फर्स्ट पोजीशन किसका था? फर्स्ट पोजीशन नॉर्वे का था, जो कितने मेडल पाया था? नॉर्वे ने कितना मेडल पाया था? 39 मेडल पाया था। और सेकेंड मेडल किसने पाया था? सेकेंड देश कौन था जो सर्वाधिक मेडल प्राप्त किया था? वो था दोस्तों जर्मनी, 31 मेडल था। ठीक है, अब हम बात करेंगे इंडिया के बारे में। इंडिया के केवल दो प्लेयर इसमें पार्टिसिपेट किए थे, एक थे शिवा केशवन और दूसरे थे जगदीश सिंह। और इन्होंने क्या किया था? एक भी मेडल प्राप्त करने में इनको सफलता नहीं लगी। देखिए दोस्तों, हो सकता है कि ये टॉपिक आपको थोड़ा सा ऐसा लगे कि नहीं इसको तो बस पढ़ते रहना है, पढ़ते रहना है। तो जी हाँ ज़रूर, क्योंकि ये टॉपिक इंटरेस्टिंग नहीं है, लेकिन आपको क्या करना पड़ेगा, इसे पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि नहीं पढ़ेंगे तो एग्जामिनेशन हॉल में प्रश्न आपके छूट जाएंगे और छूट जाने की संभावना रहेंगी। ठीक है, आ, चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं दोस्तों, आप लोग एक एक करके नोट डाउन करते रहिएगा। दोस्तों नोट डाउन करेंगे तभी आपको काफ़ी बेनिफिट इसका मिलेगा। ठीक है, अब हम चलिए बात करते हैं विंटर, विंटर पैरा Olympic. ठीक है, विंटर पैरा विंटर पहला पैरा olympic games के बारे में हम लोग बात करेंगे, विंटर पैरा olympic games, ठीक है। तो विंटर पैरा olympic games की बात करें तो इसमें हम बात करें दोस्तों तो इंडिया से कोई प्लेयर नहीं गया, इंडिया से इंडिया से कोई प्लेयर नहीं गया, कोई प्लेयर नहीं गया। इसमें क्या हुआ, ये देखिए दोस्तों, मैं जितना बता रहा हूँ बस उतना ही आप लोग याद रखिएगा। और ये जो 2022 में होगा ये कहाँ पे होगा, 2022 में ये होगा बीजिंग में। 2022 में कहाँ होगा, बीजिंग में होगा। इतना आप लोग याद रखिएगा। और इसमें क्या विंटर पैरा Olympic में इंडिया का कोई भी क्या हुआ था, प्लेयर नहीं गया था। अब चलिए हम बात करेंगे दोस्तों, इसको हम इरेज करते हैं, बस इतना ही था, ज़्यादा नहीं था, आप लोग इतना ही याद रखिएगा। अब दोस्तों कुछ चीज़ें नोट करके लिख लीजिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती हैं, ठीक है, कि ओलंपिक गेम को कौन ऑर्गेनाइज कराता है, आईओसी। आईओसी ओलंपिक गेम को ऑर्गेनाइज कराता है, जिसका पूरा नाम क्या है, International Olympic Committee, International Olympic Committee, IOC. IOC ये क्या करता है, आईओसी जो है वो ओलंपिक गेम का आयोजन कराता है, ओलंपिक गेम का, ओलंपिक खेल का आयोजन। आपसे ये पूछ दे दोस्तों कि ये बताइए कि ओलंपिक खेल का आयोजन कौन कराता है, तो आईओसी करवाता है। और आईओसी का पूरा नाम क्या है, इंटरनेशनल Olympic कमेटी। आईओसी का पूरा नाम क्या है, International Olympic Committee. International Olympic Committee के द्वारा ही क्या किया जाता है, ओलंपिक खेल का आयोजन करवाया जाता है। सॉरी, अब हम बात करेंगे कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, हेडक्वार्टर यानी इसका मुख्यालय कहाँ है, आई ओ आई ओ सी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है या इसका मुख्यालय कहाँ पे है, तो ये है दोस्तों स्विट्जरलैंड में, स्विट्जरलैंड में है। आईओसी का मुख्यालय कहाँ पे है, स्विट्जरलैंड में है। साथ ही साथ बात करेंगे कि इसका स्थापना वर्ष, आईओसी का स्थापना कब हुआ था, आईओ आईओसी की स्थापना के बारे में हम बात करेंगे दोस्तों, तो ये हुआ था 1894 में, 1894 में इसकी स्थापना हुई थी। अब सदस्य देश की बात करें कि कितने देश इसके सदस्य हैं, सदस्य देश, सदस्य देश की बात किया जाए दोस्तों तो सदस्य देश किस, कितने देश इसके क्या है, सदस्य हैं, तो वो हुए दोस्तों 205 सदस्य इसके क्या हुए, देश हुए। और अध्यक्ष की बात करें कि इसका जो प्रेसिडेंट है वो कौन है, तो अध्यक्ष जो है दोस्तों वो है थॉमस बाच, थॉमस थॉमस वाच, थॉमस वाज जो है इनके क्या है, अध्यक्ष रहे। चलिए दोस्तों एक बार हम लोग रिवीजन कर लेते हैं कि आईओसी, ठीक है, आईओसी, आईओसी का ना काम क्या है, तो आईओसी जो है दोस्तों वो क्या कराता है, ओलंपिक खेल का आयोजन करवाता है। और आईओसी का नाम, पूरा नाम क्या है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। क्या है, इंटरनेशनल, <coughs> सॉरी दोस्तों, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी किसका पूरा नाम है, आईओसी का पूरा नाम है। और यही जो आईओसी है ये किसका आयोजन करवाती है, ओलंपिक गेम का ये आयोजन करवाती है। अगर जो हम बात करें हेड हेडक्वार्टर कहाँ है, आईओसी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो आई आईओसी का जो हेडक्वार्टर है वो स्विट्ज़रलैंड में है। और इसकी स्थापना कब हुई थी, एटीन फोर्टी सॉरी 1894 को इसकी स्थापना हुई थी। और अभी तक इसके कितने सदस्य देश हैं, तो सदस्य देश हैं 205। और इसके अध्यक्ष कौन है, थॉमस वाच। थॉमस वाच इसके क्या है, अध्यक्ष हैं। चलिए इंडिया की हम एनओसी की बात करेंगे अब। एनओसी नेशनल ओलंपिक कमेटी। अब इंडिया की देखिए नेशनल कमेटी तो ऑर्गेनाइज करती है, लेकिन अगर जो हम बात करें इंडिया के, इंडिया की कौन सी कमेटी है, तो इंडिया की है दोस्तों N O N O C N O C N O C N O C N O C. अगर जो इंडिया में ओलंपिक खेल आयोजित किए जाएंगे तो कौन कराएगा, एनओसी कराएगा, नेशनल ओलंपिक कमेटी। अगर जो एनओसी की बात करें कि एनओसी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो हेडक्वार्टर की बात करेंगे दोस्तों तो ये है दिल्ली में। अब देखिए आपको पता होना चाहिए कि एनओसी का फुल फॉर्म क्या है, तो एनओसी का फुल फॉर्म क्या है, नेशनल ओलंपिक कमेटी। एनओसी का फुल फॉर्म क्या है, नेशनल ओलंपिक कमेटी, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, इसका हेडक्वार्टर जो है वो दिल्ली में है। फिर हम बात करेंगे स्थापना कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो स्थापना या फाउंडेशन की अगर जो बात करें तो नाइनटीन ट्वेंटी सेवन, उन्नीस सौ सत्ताईस में क्या हुआ था, इसका स्थापना हुआ था। फिर हम बात करें वर्तमान अध्यक्ष, ठीक है, तो ना नरेंद्र बत्रा अध्यक्ष। अध्यक्ष की बात करें तो अध्यक्ष कौन था, नरेंद्र नरेंद्र बत्रा जो जी जी जो थे वो क्या थे, इसके अध्यक्ष थे। साथ ही साथ अगर जो हम बात करते हैं दोस्तों कि सचिव राजीव मेहता, सचिव कौन थे, सचिव, इसके सचिव कौन थे, सचिव थे राजीव मेहता। सचिव कौन थे इसके, राजीव मेहता क्या थे इसके, इसके सचिव थे। तो एनओसी की हम लोग बात कर चुके हैं दोस्तों। अब बात करेंगे, ठीक है, इंटरनेशनल, ठीक है, क्या हुआ दोस्तों, इंडिया की एनओसी की हम लोग बात कर चुके हैं कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, दिल्ली में है। इसकी स्थापना कब होती है, उन्नीस सौ बत्तीस, उन्नीस सौ सत्ताईस में होती है। इसके अध्यक्ष कौन है, नरेंद्र बत्रा हैं। और साथ साथ अगर जो हम सचिव की बात करें तो सचिव जो है वो है राजीव मेहता। तो दोस्तों इस प्रकार से Olympic से संबंधित जितने भी तथ्य एग्जामिनेशन हॉल में पूछे जाते हैं उन सभी तथ्यों को हमने बहुत ही आराम से यहाँ पे कवर कर लिया है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।